कि अपने घर में एकदम सेफ होंगे एकदम सुरक्षित होंगे और अपना बहुत सारा ध्यान रख रहे होंगे और उसे भी important बात कि आपने अपने जीवन के प्रती, अपने relations के प्रती और सबसे बढ़ी बात कि खुद के प्रती अपने attitude को positive बढ़ाई रखा होगा दोस्तों जब हम अपनी खुद की respect करना शुरू कर देते हैं, जब हम खुद से प्यार करना शुरू कर देते हैं, तो हमारे आसपास के लोग भी हमें प्यार करने लगते हैं दिक्कत कहा होती हैं कि हम खुद को ही नजर अदास करने लगते हैं, हम अपने आसपास रहने वाले सभी लोगों का ध्यान रखते हैं, और यहीं से ही गलतियां होना start होती है जिस दिन आप खुद को realize करते हैं, जिस दिन आप खुद की जो ताकत है उसे पहचानते हैं, खुद की जो image है जब उसे आप accept करते हैं तो आपको खुद से प्यार होने लगता है और जब आप खुझ से प्यार करने लगते हैं तो आपको देखने के बाद आपके आसपास रहने वाले लोग भी आपके लिए प्यार जो है वो create करने लगते हैं तो आज का जो मंत्र है वो ये है कि आपको सबसे ज़्यादा प्यार जो करना है वो खुद से करना है उसके बाद किसी और रिष्टे का उसके बाद किसी और विप्ती का या उसके बाद किसी और वस्तू का नमबर आता है तो आज ही इस चीज़ को गाट बान लीजएगा और रोज सुभा उठ करके अपने आपको बहुत अच्छी से tightly hug कीजिए और खुद को कहिए I love myself, खुद से प्यार करिए, जब आप खुद से प्यार करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके आसपास की जो परिस्तियां जो लोगों के लिए जो लोग complain करते हैं कि हमारा पेट बहुत जादा bloated रहता है, हमारा पेट बहुत जादा फूला फूला रहता है, हमें बार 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 बाप्स आते हैं, हमें बार बार फार्ट्स आते हैं और हमें ऐसा लगता है कम खाने के बाद भी कि हमारा पेट जो है वो भरा हुआ है, तो सबसे पहले हम बात करेंगे, इसके reasons क्या हो सकते हैं, और उसके बाद बात करेंगे कि हमारी kitchen के अंदर ऐसी क्या चीज़े हैं, जिनकी वज़ा से हम अपनी इन परिशानियों से चुटकारा पा सकते हैं, so make sure कि अगर आपको भी लगता है कि आप भी इस परिशानी से परिशान हैं तो इस वीडियो को last तक ज़रूर देखें पसाद आता है, तो एक like का प्रिटन दबा करके motivation ज़रूर दे Hello friends, good morning, नमस्ते कैसे हैं आप सब लोग, मैं हूँ Dr. Manoj, एक aromatherapist एक natural therapist दोस्तों, इस चानल पर हम लोग बात करते हैं, skincare, hair care, healthcare, personality development और healing से तुड़े topics के बारे इस चानल पर upload होने वाले हर एक वीडियो को आपका बहुत सारा प्यार मिल रहा है, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, अगर हम reasons की बात करें जिसकी वज़ा से हमारा पेट bloat होता है, पेट फूलता है तो तीन बड़ी reasons होते हैं सबसे पहला जो reason होता है दोस्तों वो होता है over eating over eating का मतलब यह बिल्कुल नहीं है कि आप एक समय पर बैठ करके बहुत सारा खा लेते हो over eating का मतलब यहाँ पर यह है सड़ता रहता है और acid बनाता है जिसकी वज़ा से आपका पेट जो है वो फूल जाता है उसके अंदर bloating हो जाती है उसमें आफरा हो जाता है तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अपने diet को कुछ नियमों के साथ मांधना कि आप 3 meal pattern यूज करेंगे या 5 meal pattern यूज करेंगे लेकिन जो भी pattern आप follow कर रहे हैं उस pattern को time to time follow करें बहुत बार ऐसा होता है कि हमें जब की तमें मिलता है अपने काम से हम उसे करना खाना शुरूर कर देते हैं लेकिन आप सोचिए कि जिस चीज के लिए आप कमा रहे हैं अगर वही चीज आप time से नहीं ले रहे हैं तो कमाने का फाइदा क्या किस के लिए हमें चब छोड़के जाने वाले हैं नंबर दो जो चीज दोस्तों आती है वो ये कि जब आप गले को उपर करके ऐसे पानी पीते हैं मतलब कि आप आप बॉटल से पानी पीते हैं याप स्ट्रॉज से पानी पीते हैं तो आप गले के अंदर बहुत सारी हवा ले जाते हैं चैयो कि 이게 के साथ साथ जब ये हवा आपके शरीव में जाती है तो इसकी वज़ा से आपके शरीप में bloating होने लगती है, आपका पेट फूलने लगता है जब भी आप पानी पी रहे हैं, कोई coldering पी रहे हैं, juice पी रहे हैं या फिर कुछ भी और दूसरी चीज़ पी रहे हैं, उसको glass से पीए और straw के बिना पीएं, क्योंकि straw के अंदर बहुत साथा gas चली जाती है जिसकी वज़ा से आपके पेट में bloating होना शिरू हो जाती है नमबर तीन और नमबर लास्ट जो reason होता है दोस्तों वो होता है आपका constipation अगर आपके पेट की सफाई properly नहीं होती है, अगर आपका digestion कमजोर है और आप अच्छे से fresh नहीं हो पाते हैं या आप fresh होने जाते हैं लेकिन आपको feeling of emptiness मतलब खाली हो गया आपका पेट ऐसी वाली feeling नहीं आती है तो ये सड़ने वाला मल, ये सड़ने वाला stool आपके शरीर के अंदर bloating पैदा करने लगता है आपके शरीर के अंदर फुलावट लाने लगता है और आपका पेट फूल करके एकदम कुपे जैसा हो जाता है और आपको तकलितों का सामना करना पड़ता है तो constipation आपके शरीर में नहीं होना चाहिए अब क्या वो ऐसे तीन चीज़े हैं जो हमें अपने रोटीन में शामिल करने से हमें इन ट्रॉब्लम्स पे बैनेफिक मिलेगा तो सबसे पहली जो चीज़ है दोस्तों वो है योगासन कीजिए और विशेशकर योगासन में भी दो योगासन में आपको सज़स्ट करूँगा पहला जो योगासन है वो है पवन मुकतासन पवन मुकतासन के अतर आपको सीधा लेटना होता है अपने गूटनों को मोड करके अपने गले तक लाना होता है अच्छे से उसे दबाना होता है, ताकि आपके पेट के उपर प्रेशर बन सके, जैसा कि आप पिक्चर पे देख पा रहे हैं, जिससे कि जो भी gas, जो भी acid आपकी body ने produce किया है, वो farts बन करके, वो gas बन करके आपकी anus के रास्ते से बाहर आ सके, जब ये बाहर आ जाएगा, वो धीरे-दीरे मजबूत होने लगेगा, आपके intestines powerful होने लगेगी, और दीरे-दीरे आपके शरीर से आपके जो bloating की जो problem थी, उससे भी आपको चुटकाना मिलना शुरू हो जाएगा, दूसरा चो दोस्तों अर्गसर होता है, वो होता है चक्की चालासन, चक्की चालासन क आपके bloating की problem से चुटकारा दिलाने के लिए, तो लगबग 10 बार अपवन उतासन का आप प्रयास करें, और लगबग 10 बार clockwise और 10 बार anti-clockwise से शुरू करें, चक्की चालासन, और रोज 2-2 के repetition अपने बढ़ाते चले जाए, अब दूसरे tip की अगर हम बात करें, तो सौफ वा देते हैं, और पूरे बार बार उस पानी को refill करते रहते हैं, तो पानी के अंदर सौफ के गुण आने लगते हैं, और जब ये सौफ के गुण आपके पानी के अंदर आ जाते हैं, तो आपका जो bloating का problem था, आपका जो अपच का problem था, आपका जो bumps का, farts का problem था, उसमें आप आपको बहुत साधा रिलीफ मिलता है तो इसे जरूर करें नूम्बर तीन जो प्रियुक करने दोस्तों आपको घर में ही अपनी केचर में उपलब कुछ चीजों के साथ एक पाउडर बनाना है जिसको दिन में तीन बार मतलब breakfast, lunch और डिनर के बार फांकी मारनी है एक glass गुन-गुने पानी के साथ में या लिपम पानी के साथ में कैसे बनाना है इस पाउडर को तो आपको लगबत 50 ग्रम काली मिर्च लेनी है दस ग्रम आपको लोंग लेना है और तीन से चार जो है वो छोटी इलाइची आपको लेनी है मैं फिर बोढ़ रह बढ़िया से इसे क्रेंग करके फाइन पाउडर बना लीजे इस फाइन पाउडर में से बहुत थोड़ा सा लगबग दो से धाई गरम के आसपास अपने मुह में डाले ब्रेकफास्ट लंच और दिनर करने के बाद और उपर से एक ग्लास गरम पानी गुन-गुना पानी ल को बढ़ाएगा आपके ब्लूटिंग आपके बर्प्स आपके फार्ट की प्रॉबलम आपके पेट फूलने की शिकाया दूर हो जाएगी तो दोस्तों आज से ही इन तीनों ही चीज़ों को अपने रूटीन में जरू शामिल कीजे तो कि एक चीज़ करेंगे रिजल्स 25 पर हैं तो वीडियो को लाइक करें शेयर करना ना बूलें अपने दोस्तों अपने शदारों अपने यारों के साथ में क्योंकि आपके एक एक शेयर की वजह से ही आज ये परिवार 19 लाख मेंबर्स का हो चुका है और ये परिवार बहुत ही जड़ 2 मिलियन का हो जाएगा आप आपका सपोर्ट हमें रेगुरेर भी चाहिए होगा तो शेयर करते रहें नए में लोगों को इस चैनल के साथ जोड़ते रहें तकि वो भी इन नैचरल चीजों के साथ में अपने जीवन को खूबसूरत बना सके हेल्दी बना सके फिट बना सके दोस्तों आपका प्यार कर दोस्तों कि अच्तों कि युदस सके दोस्तों आपका पाहिता 믖ה नैचर अनौने को खूफ्ह को टिरम को खूबस की आपकाशियों को ख Dazu हूआ हो आपका उनौने कर बना सके दोर्बसूत्趣 sommes क decay